हेलो दोस्तों, Chakfaij classes में आपका स्वागत है। आज मैं टेंथ इंग्लिश ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर की करा रहा हूँ जो Set-C का है। आप लोग के पास कोई भी सेट है, आप लोग क्वेश्चन जो है थोड़ा इधर उधर रहता है, आप उसको आसानी से मिला सकते हैं। आप अगर हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो एक का क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो, तो दो का जो है आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री, तो थ्री का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर, तो फोर का आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव, तो फाइव का आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सैड। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स, तो सिक्स का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन, सेवन का आंसर होगा option number C. Next question है एट, तो एट का आंसर जो होगा option number A forest. Next question है नाइन, नाइन का आंसर होगा option number B. Next question है टेन, टेन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा वॉचमैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन, तो इलेवन का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा फ्रस्ट्रेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व, ट्वेल्व का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टीन, थर्टीन का आंसर होगा option number A rapid. Next question है फोर्टीन, फोर्टीन का आंसर होगा option number A. Next question है फिफ्टीन का, तो फिफ्टीन का आंसर होगा option number A blue. Next question है सिक्सटीन, सिक्सटीन का आंसर होगा option number B. Next question है सेवेंटीन, सेवेंटीन का आंसर होगा option number B. Next question है एटीन, तो एटीन का आंसर है option number B village. Next question है नाइनटीन, नाइनटीन का आंसर हो जाएगा option number A. Next question है ट्वेंटी, ट्वेंटी का आंसर हो जाएगा option number C milk. Next question है ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन का हो जाएगा option number C. Next question है ट्वेंटी टू, तो ट्वेंटी टू का आंसर होगा option number D. Next question है ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी थ्री का आंसर होगा option number A. Next question है ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर का आंसर होगा option number A. Twenty five, twenty five का आंसर होगा option number C. Next question है ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स का आंसर होगा option number A.
Twenty seven, twenty seven का आंसर होगा option number D. Next question है ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का होगा option number B bad. Next question है ट्वेंटी नाइन, तो ट्वेंटी नाइन का आंसर होगा option number A. Next question है थर्टीन, थर्टी, थर्टी का आंसर होगा option number A. Next question है थर्टी वन, थर्टी वन का आंसर होगा option number B unity. Next question है थर्टी टू, तो थर्टी टू का आंसर होगा option number A. Next question है थर्टी थ्री, थर्टी थ्री का आंसर होगा option number C. Next question है थर्टी फोर, थर्टी फोर का आंसर होगा option number B. Next question है थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का आंसर होगा option number B. Next question है थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का आंसर होगा option number B. Thirty seven का आंसर होगा option number B. Next question है थर्टी एट, थर्टी एट का आंसर होगा option number B. Next question है थर्टी नाइन, तो थर्टी नाइन का आंसर होगा option number A. Next question है फोर्टी, तो फोर्टी का आंसर होगा option number A. Next question है फोर्टी वन, तो फोर्टी वन का आंसर होगा option number D story. Next question है फोर्टी टू, तो फोर्टी टू का आंसर होगा option number B. Next question है थर्टी थ्री, थर्टी थ्री का आंसर होगा option number B. Next question है फोर्टी फोर, तो फोर्टी फोर का आंसर होगा option number D. Next question है फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव का आंसर होगा option number C. Next question है फोर्टी सिक्स, तो फोर्टी सिक्स का आंसर होगा option number D. Next question है फोर्टी सेवन, तो फोर्टी सेवन का आंसर होगा option number D. Next question है फोर्टी एट, तो फोर्टी एट का आंसर होगा option number D. Next question है फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन का आंसर है option number D. Next question है फिफ्टी, फिफ्टी का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों परीक्षा के बाद आप लोग जो अभी पढ़ रहे हैं और उसे जो है आप लोग रिवीजन करते रहिएगा, क्योंकि अगर आप पास करने के बाद आप लोग जो है आईटीआई का फॉर्म आएगा, पॉलिटेक्निक का फॉर्म आएगा, जो कि सभी सरकारी है। आप दसवां के बाद जो है अगर इच्छा है कि आप हम आईटीआई करें तो आईटीआई कर लीजिए सरकारी से। अगर मन है कि हम इंजीनियरिंग करें, पॉलिटेक्निक डिप्लोमा, तो आप पॉलिटेक्निक भी भर सकते हैं फॉर्म। और दोनों का जो है कब फॉर्म आएगा, कब क्या होगा, इसकी जानकारी आप हम आपको हम चैनल के माध्यम से देते रहेंगे। अगर आप चैनल पर नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
और आईटीआई की बात करें तो आईटीआई जो है आपको एक हज़ार अस्सी रुपया में दो साल का कोर्स यहाँ से मिल जाता है सरकारी से। और एक फ़ायदा ये भी है कि आप इंटर ना करें और आईटीआई में एडमिशन ले लें तो आपको दोनों डिग्री यहाँ से मिल सकता है। और पॉलिटेक्निक की बात करें तो पॉलिटेक्निक में आप एडमिशन अगर लेते हैं तो यहाँ से आपको लगभग तीस से चालीस हज़ार में सरकारी अगर हो जाता है तो तीस से चालीस हज़ार में आपको डिप्लोमा हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्यावन का, तो इक्यावन का आंसर होगा option number C. Next question है बावन, तो बावन का आंसर होगा option number C. Next question है तिरपन, तो तिरपन का हो जाएगा option number B. Next question है चौवन, चौवन का आंसर होगा option number A. Next question है पचपन, तो पचपन का आंसर हो जाएगा option number B. Next question है फिफ्टी सिक्स, तो फिफ्टी सिक्स का आंसर हो जाएगा option number D. Next question है फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन का आंसर होगा option number D. Next question है फिफ्टी एट, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A. Next question है फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन का हो जाएगा option number C. Next question है सिक्सटी, सिक्सटी का आंसर हो जाएगा option number A. Next question है सिक्सटी वन, तो सिक्सटी वन का हो जाएगा option number D D. Next question है सिक्सटी टू, तो सिक्सटी टू का आंसर होगा option number B. Next question है सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री का हो जाएगा option number B. Next question है सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर का आंसर हो जाएगा option number B. Next question है सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव का आंसर होगा option number A into. Next question है सिक्सटी सिक्स, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C. Next question है सिक्सटी सेवन, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A with. Next question है सिक्सटी एट, तो सिक्सटी एट का आंसर हो जाएगा option number B. Next question है सिक्सटी नाइन, तो सिक्सटी नाइन का आंसर हो जाएगा option number C. Next question है सेवेंटी, सेवेंटी का आंसर हो जाएगा option number D. Next question है सेवेंटी वन, तो सेवेंटी वन का आंसर हो जाएगा option number C. Next question है सेवेंटी टू, सेवेंटी टू का आंसर होगा option number A. Next question है सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री का आंसर होगा option number C. Next question है सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर का आंसर हो जाएगा option number A.
नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव का आंसर होगा option number B. Next question है सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स का आंसर होगा option number B. Next question है सेवेंटी सेवन, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A. Next question है सेवेंटी एट, सेवेंटी एट का आंसर हो जाएगा option number B. Next question है सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन का हो जाएगा option number D. Next question है एट्टी, एट्टी का आंसर होगा option number D. Next question है एट्टी वन, एट्टी वन का आंसर है option number C. Next question है एट्टी टू, तो एट्टी टू का आंसर होगा option number D. Next question है एट्टी थ्री, तो एट्टी थ्री का आंसर हो जाएगा option number D. Next question है एट्टी फोर, तो एट्टी फोर का आंसर हो जाएगा option number C. Next question है एट्टी फाइव, तो एट्टी फाइव का आंसर होगा option number A. Next question है एट्टी सिक्स, तो एट्टी सिक्स का आंसर होगा option number D. Next question है एट्टी सेवन, एट्टी सेवन का आंसर हो जाएगा option number C. Next question है एट्टी एट, तो एट्टी एट का हो जाएगा option number C. Next question है एट्टी नाइन, तो एट्टी एट का आंसर हो जाएगा option number C. Next question है एट्टी नाइन, तो एट्टी नाइन का आंसर हो जाएगा option number B. Next question है नाइन्टी, तो नाइन्टी का आंसर हो जाएगा option number C. Next question है नाइन्टी वन, तो नाइन्टी वन का आंसर हो जाएगा option number B. Next question है नाइन्टी टू, तो नाइन्टी टू का आंसर हो जाएगा option number A. Next question है नाइन्टी थ्री, तो नाइन्टी थ्री का हो जाएगा option number C. Next question है नाइन्टी फोर, तो नाइन्टी फोर का हो जाएगा option number C. Next question है नाइन्टी फाइव, तो नाइन्टी फाइव का आंसर हो जाएगा option number A. Next question है नाइन्टी सिक्स, तो नाइन्टी सिक्स का हो जाएगा option number B. Next question है नाइन्टी सेवन, तो नाइन्टी सेवन का हो जाएगा option number C. Next question है नाइन्टी एट, तो नाइन्टी एट का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
दोस्तों आप लोग परीक्षा के बाद जो है रिवीजन करते रहें। जैसे अभी आप टेंथ में अच्छा मार्क्स लाते हैं तो एक टीचर ट्रेनिंग होता है, आप इंटर कीजिएगा तो इंटर में भी अच्छा मार्क्स रहेगा। दोनों मिला के जो है आपको अच्छा मार्क्स रहता है तो आपका जो है दोनों का मार्क्स मिला के हर ज़िला में डायरेक्ट जो है टीचर ट्रेनिंग कॉलेज होता है जो भी सरकारी है। आप लोग जो है वो अच्छा मार्क्स लाइएगा तो वहाँ से आपको एडमिशन मिलता है। पचहत्तर से दोनों दोनों टेंथ और ट्वेल्थ मिलाकर अगर पचहत्तर से लेकर अस्सी परसेंट तक आप मार्क्स लाते हैं तो आपको वहाँ से बहुत कम रेट में जो है वहाँ आपको एडमिशन मिल जाता है। अगर एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो चौदह से पंद्रह हज़ार में हो जाता है। और अगर ओ बी सी और जनरल से बिलोंग करते हैं तो आपको पच्चीस, बीस से पच्चीस हज़ार में आपको टीचर ट्रेनिंग कोर्स हो जाता है। तो आप लोग अच्छे मार्क्स लाए, टेंथ में भी अच्छे मार्क्स लाए और ट्वेल्थ में भी अच्छे मार्क्स लाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी नाइन का। तो नाइन्टी नाइन का आंसर होगा option number B. Next question है हंड्रेड, तो हंड्रेड का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो सभी लोग को थैंक यू।